Good morning dear students, how are you? I hope all of you fine and safe at your home. Today is your English class and we are doing English grammar. So your book is Enjoying Grammar second, okay? इसका फर्स्ट चैप्टर हम आज करने वाले हैं ग्रामर का। अब तक हमने टेक्स्ट बुक का किया है, ओके, जो आपकी बुक है उसके दो चैप्टर हो चुके हैं आपके और एक पोएम हो चुकी है, ओके। आज हम ग्रामर का फर्स्ट चैप्टर करने जा रहे हैं, ओके। ये आपकी बुक है जो मैंने आपकी स्क्रीन पर दिखाई है। इस तरह की बुक सबके पास होनी चाहिए, ओके। चलिए हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट चैप्टर है हमारा कॉमन एंड प्रॉपर नाउन का, ओके। नाउन्स क्या होते हैं आप सभी जानते होंगे। नाउन्स वो होते हैं कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। A noun is the name of place और things, okay. So common noun and proper noun क्या होता है? कॉमन नाउन वो होते हैं जो जिसमें किसी के नाम नहीं होते, सिर्फ हम उनको पहचानते हैं, जैसे हम उसका पर्टिकुलर कोई नाम नहीं लेते, ठीक है। जैसे कार हो गई, बस हो गई, ट्रेन हो गई या टेलीविज़न हो गया, है ना। जैसे आपके इसमें दिया हुआ है television, car, toothpaste and soft drink are the names of some of the things around us. ये सारी चीज़ें जो है वो हमारे चारों तरफ रहती हैं, okay. These are noun as common noun. ये सारी चीज़ें क्या है, कॉमन नाउन। मतलब हम क्या कहते हैं, पर्टिकुलर पेस्ट का नाम नहीं लेते कि वो दे दीजिए, है ना, या हमने किसी ड्रिंक का नाम पर्टिकुलर नहीं लिया कि वही ड्रिंक लेना है, ओके। मतलब पीने में कुछ भी आ सकता है, वो पानी भी हो सकता है, वो कोल्ड ड्रिंक भी हो सकती है, ओके। टेलीविज़न किसी एक कंपनी का नहीं है, इसलिए हम उसे टीवी कहते हैं, है ना। हम टीवी की कभी भी कंपनी का या उसका पर्टिकुलर कोई नाम नहीं है, इसलिए ये सारी चीज़ें जिसका पर्टिकुलर कोई नाम नहीं होता वो सारी चीज़ें किस में आती हैं, कॉमन नाउन में, ओके। लेकिन जिसका पर्टिकुलर नाम होता है, जिसे हम नाम के द्वारा ही पहचानते हैं, उसे क्या कहते हैं हम, प्रॉपर नाउन, ओके। जैसे हमारा या किसी स्थान का प्रॉपर नाम होता है, जैसे अगर आप में से किसी स्टूडेंट का नाम अनुभव है तो वो उसका प्रॉपर नाउन है, ओके। या किसी स्थान का नाम मैंने ले लिया जैसे जयपुर, तो जयपुर जयपुर की ही प्लेस का नाम है, इसलिए वो प्रॉपर नाउन में आएगा, okay. So these common nouns have special names. ये सारे क्या है, मतलब जैसे कॉमन नाउन के क्या होते हैं, स्पेशल नेम्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉमन जो नाउन होती है, उसमें स्पेशल नाम होते हैं। Okay, for example Monta is the special name of a car. अब कार का स्पेशल नाम क्या हो गया? मोन्टा, है ना। कार तो हमने ले लिया उसका कॉमन नेम, है ना, लेकिन मोन्टा जब नाम आया तब उसका स्पेशल नाम हुआ, तब वो किसमें आ गई? प्रॉपर नाउन में। The these special name is noun as a proper noun. अब जब कार का पर्टिकुलर नाम आया कि हाँ ये इसी कंपनी की कार है, तब जाके वो प्रॉपर नाउन बनी। ओके, मतलब एक चीज़ आपके लिए समझने के लिए अच्छी है कि जो नाम हम डेली यूजेस में लेते हैं वो तो आ गए कॉमन में, और जो नाम हम पर्टिकुलर लेते हैं कि हाँ हम उसी को बुला रहे हैं, उसी जगह की बात कर रहे हैं, वो आ जाते हैं प्रॉपर नाउन में। ओके, जैसे Jimson, Monta, Coldant and Lamphis are proper noun. ये सारे किसी चीज़ों के नाम हैं, इसलिए ये प्रॉपर नाउन में आ गए। Proper nouns always begin with the capital letters and common nouns begin with small letter. जो कॉमन नाउन होती है वो तो आती हैं स्मॉल लेटर में, जैसे हम टीवी भी लिखते हैं तो स्मॉल लेटर में लिख दिया है ना। जैसे टेलीविज़न के ऊपर आपके स्पेलिंग लिखी हुई है तो टेलीविज़न को किसमें दिखाया गया है? स्मॉल लेटर में। लेकिन जिम्सन टेलीविज़न की जो कंपनी है वो उसका नाम कैसे दिखाया गया है? कैपिटल लेटर में। ओके, मतलब प्रॉपर नाउन जब स्टार्ट करते हैं हम, शुरुआत करते हैं उसे लिखना, तो कैपिटल लेटर से लिखना शुरुआत करते हैं और कॉमन नाउन को हम स्मॉल लेटर में लिखते हैं। ओके, जैसे name of people are proper nouns. Proper noun में किसी का भी नाम आ गया, जैसे रीता और हनीफ दिया है यहाँ पे। Names of villages, cities, lakes, oceans and rivers are also proper nouns. मतलब किसी गांव का पर्टिकुलर नाम, किसी शहर का पर्टिकुलर नाम, किसी झील का, किसी समुद्र का, किसी नदी का पर्टिकुलर नाम। ओके, ये सारी चीज़ें किस में आ गई? प्रॉपर नाउन में। ओके, जैसे मुंबई, इंडियन ओशियंस, रिवर हो गई यमुना, है ना, तो ये हो गए पर्टिकुलर नाम, मतलब आ गए प्रॉपर नाउन में। लेकिन अगर हम ये कहते रिवर्स, ओशियंस, है ना, तो ये हो, होते कॉमन नाउन में। ओके ओके, चलिए अब हम आ जाते हैं पेज नंबर टू पर, है ना। Names of the month of the year and the days of the week are also proper noun, क्योंकि इसमें भी पर्टिकुलर नाम होते हैं। जैसे अभी जुलाई चल रहा है तो पर्टिकुलर मंथ का नाम है, है ना। मंथ तो आ गए कॉमन नाउन में, लेकिन मंथ का पर्टिकुलर नाम है इसलिए वो आ गया प्रॉपर नाउन में। डेज भी इसी तरह से हम सेवन डेज कहते हैं तो वो हो गए कॉमन नाउन में, लेकिन हम डेज पर्टिकुलर नाम लेते हैं कि आज ट्यूसडे है, आज मंडे है, तो वो किसमें आ गए? प्रॉपर नाउन में। Okay, so March, December, Tuesday, Sunday ये सभी आ गए प्रॉपर नाउन में। अब इसकी डेफिनेशन देख लीजिए कॉमन नाउन की। एक common noun is a name for a person, a place, an animal और ए थिंग। कॉमन नाउन में किसी का भी नाम हो सकता है, पर्सन का, प्लेस का, एनिमल और थिंग्स में, है ना, किसी के भी लिए। A proper noun is a special name. Proper noun में स्पेशल नाम होता है किसी पर्सन का, प्लेस का, जानवर का या थिंग्स का। जैसे कॉमन नाउन में हमने बात कर ली जानवरों की कि वे कुत्ते हैं, लेकिन कुत्तों के बारे में भी हमने अगर कहा उसका कुत्ता टॉमी, यानी हम टॉमी के बारे में बात कर रहे हैं, तो जब टॉमी के बारे में बात करेंगे तो वो प्रॉपर होगा, और जब सिर्फ कुत्ते के बारे में बात कर रहे हैं तो वो सिर्फ कॉमन नाउन होगी। ओके, तो ऑल ऑफ यू क्लियर? अब एक्सरसाइज है इसमें फर्स्ट दी गई है, write two proper nouns you know of for each common noun. अब इसमें क्या करना है हमें, कॉमन नाउन में कॉमन नाउन दी हुई है, जैसे चॉकलेट, चॉकलेट में मैंने प्रॉपर नाम अपन लिख सकते हैं, जैसे मैंने इधर यहाँ आपके लिए फॉर एग्जांपल दिया है अमूल और किटकैट। सोप, सोप में आप मैंने लक्स लिखा है, आप आगे भी एक आध नाम और लिख सकते हैं। स्कूल लिखा है मैंने के I S Mandsaur, जो कि आपका करनी इंटरनेशनल स्कूल है, और उसमें आप एक नाम और जोड़ सकते हैं। सिटी मैंने मंदसौर लिखा है, एक आप दूसरा जोड़ सकते हैं। मंथ मैंने नवंबर लिखा है, आप दूसरा भी जोड़ सकते हैं। ओके चिल्ड्रन, सो ये चीज़ें आपको समझ में आई कि कॉमन और प्रॉपर नाउन क्या होता है। ओके, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज में, नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.